हाई गेस विडियो डीजिंट डीजिल परका स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं आप अपने डीजिंग को और इजी केसे बना सकते हो आप की कई उसके से कर सकते हो अपनी वीडियों में यह आपको एसा लगता है कि यह मैं इस सोंग के वाद मुझे कौन सा सोंग करने में प्रोलम होती है तो आप में साथ इस वीडियों बंदे रहे हो कि आपको इस वीडियों में बहुत सरी बाते बताते मना हो मैं कुछ आपको एक्जामपल बताता हूं जीसे कि आप कोई भी प्लेश्ट करता तो तब क्या करते हो आप एक जैंद्रे कि स्लोंग कर लेते हो और मतलग की 126 125 127 यह 130 129 आप इस विसंटी सोंग का सोंग प्ले करने लग जाते हो और फ्ले करने लग जाते हो ठीकि आप इस पीड पर धियान दे रहे हो बद जितना बीपन जरूरी है उतना की बीचरी पूरा जान जाएगी जैसी कि आपने पेले ही प्लेश्ट में आपने ज लग रखाए आपने सब्सक्राइब आपको पता करना है कि की सब्सक्राइब आपको के वारे में पता होगा तो आप आराज आप BPM चेंज कर देते हो आपको पता हो जाता है कि आप 128 के बाद 129 आएगा 130 आएगा तो मैं इस सोंग को इस से आगे बढ़ाऊंगा तो आप टेंपो चेंज करके प्ले कर सकते हो प्रोब्लम कब आती है की पर आपको पता ही नहीं होता कि रिलेटीव की कब कौन सी किसकी है तो इसलिए मैं यह video बना रहा हूँ क्योंकि आपको relative की के बारे में पता होना भी बहुत जरूरी है उसके लिए आपको याद होना चाहिए circle of fifth तो मैं यह video mainly circle of fifth पे बनाने वाला हूँ क्योंकि मैं next video मैं आपको बताने वाला हूँ कि की की दौरा के से play कर सकते हो इसके तो आप में सब्सक्राइब कर दो आपको दिख रहा हुगा एक चाट जो कि मैंने आपके लिए ही बनाया कि आप अच्छे से समझ पाया प्या देख सकते हैं मैं लिखाया उपर तो आपको सब कुछ बताने वाला हूँ और इस पेसली में जादा आपके लिए ही बना रहा हूँ क्योंकि मुझा लगता है एक डीजे को इतनी पता होना चाहिए जिससे आप की के दोरा आसानिस प्ले कर सकें और यदि आपको मैं टेक्निकल भासा ज्यादा मैं यूजने करता आपको समझना है आप हार्मोनिकली प्ले कर सकें ठीके तो इसलिए मैं यहां मुझिक त्विरी आपको समझा रहा हूं कि की के दोरा अप कर सकें का की के दोरा प्ले कर सक tut जैसे ही आपको बताता हों पर जाते हैं मैं विल्चव धीated यκι मेरिं इतने बी करते हैं mostly time but इसी के पास आपके पास यहां लिखा रहता है की का option यहीं आपके जो song है उसके behavior को बताता है और हम इसके दौरा बहुत अच्छे से play कर सकते हैं मैंने बहुत time इसी के दौरा प्रीकिया और मुझे बहुत अच्छा response मिला है बहुत अच्छा result मिला है तो यहां पर आप दे सकते हैं दो सोंग आपने लोट कर दिये हैं यहां की पर जाता हूँ आपको क्या पीसे देखने को मिलता है आपको देखने को मिलता है smart key match only applies if the key changes within plus one या minus one से मिटों आपको यहां याद रखना है तो यहां क्या लिखा है इसका भी मैं पूरा आपको समझाने वाला हूँ जिससे आपको बहुत आसानी होगी प्ले करने में यदि आपको इसा लगता है इसके बाद कौन सा सौंग डालना चाहिए तो प्लीज आप इस वीडियो को पूरा देखेगा क्योंकि आपको इससे बहुत help मिलने वाली है बहुत बड़े बड़े प्रेडियूसर इसी जो आपके टेक्निक है की की टेक्निक आपको इसी की द्वारा प्ले करते हैं तो प्ल की आपको मैं सिर्फ डिस्क्राइब करने के लिए आपको समझाने के लिए में मिडी कीवोर्ड का यूज कर रहा हूं ठीके तो अब हम सुरू करते हैं तो जैसे की हमरे बस कीज कितनी इसमें तो आप वहां पर देखेंगे लौंच की 49 लिखा है नौवेशन का मतलब कि 49 इस तो आपको देखने को मिल जाएगी इसके लागर पास ओक्टेव कितने हैं तो इसमें आपको चार ओक्टेव देखने को मिलते हैं एक ओक्टेव यहाँ है दूसरा ओक्टेव यहाँ है तीसरा ओक्टेव यहाँ चोथा ओक्टेव यहाँ पर आपको दिख रहा होगा आपको keys के वारे में तो अप यहाँ पर देख सकते हैं एक ओक टे में हमरे रेपस कितनी takis आती हैं मतलब एक ओक-टे में आपकर 12 कीज आती हैं इसमें 5 कीज होती हैं 7 कीज होती हैं तो कीज के नाम क्या है यह सी है सी सार्प है इसे आप बोल सकते हैं दो ठिक है आपके उपर है आपको sharp बोलना है यह flat बोलना है बट आपको याद रखना है C yer acost to call में, इसके यहाद रखना है, तो द पिछे का, जो 系fi होता है वहां आपके पास सार्फ होता है उडो यह याद रखना है इसके यहां पर देख सकते हैं C, C-Sarp, B, D-Sarp, E, इसके बाद आपके बास E-Sarp तो नहीं है, तो क्या आएगा, F-Sarp, G, G-Sarp, A, A-Sarp, और B, ठीके, आप इसे B-Plate B बोल सकते हैं, और उसका डारेक्ट पिस्ट रो जागा C, तो आपको यहां चीज याद रखनी है, इसके लब आपक पूरा Full Tone हो चुका है, इसके बाद, इसके जो बीच में जो कीज आती है, इसका मतलब यहां सेमिटोन है, यहां सेमिटोन मिलके बनता है, एक Full Tone, तो यहां सेमिटोन मिलके बना दो, एक Full Tone, मतलब दो सेमिटोन मिलके बन जाएगा एक Full Tone, तो हमरे पास जो Scale है, जो हमरे यहां major scale का formula है तो यहसी कि आप यहां देख सकते है full tone मतलब की 2 semi tone मिलके full tone मनता है तो यहां 2 full tone हो चुके है और उसके बाद जो तीसरा है यहां पर तो कोई बीच में कीज नहीं है तो यहां semi tone हो चुका है उसके 3 full tone और उसके बाद फिर यहां semi tone तो इस तरह से आप formula पता कर सकते है मतलब हमरे पाद C scale कैसे play होगी आप यहां पर देख सकते है इस टाइब से हम C scale को play कर लेंगे ठीके तो यहां हमरे पास C scale हो चुकी है इसके बाद हमरे पास यहां पर बात आती है minor scale क्या होती है तो C minor, जैसे C major तो हमरे पास यह हो चुकी है, scale, C minor scale क्या होगी, तो मैं आपको बताता हूँ, तो जिसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, C minor scale का formula क्या है, जिसे कि हम एक general formula पता करें, minor scale का तो क्या है, यहाँ पर एक full tone आता है, फिस semi tone, फिस दो full tone, फिस semi tone, फिस दो full tone, मतलब कि आपका जो general formula है, एक full tone, एक semi tone, फिस दो full tone, फिस दो full tone, फिस दो full tone, फिस दो full tone, यहाँ minor scale का formula है, और फिर मैं अपको एन्ट बोल पाइंगे अको समझ में नहीं आ रहा है तो मैं आपको लाज में बताऊंगा आपको क्या समझना मैं और य union क्लिए विल्ए आके पूरी आपकी अपकी द्यायों प्लारा फेलेंगे तो एक बार में फुल नोट, फुल नोट, हाफ नोट इस टेपस अप लेकर सकते हैं डिगी पर एसी आप सभी की की स्केल निकाल सकते हैं ठीके अब मैं आपको पूरा नहीं बताऊंगा क्योंकि विडियो लंबा हो जाएगा इसलिए आप खुद निकाल के देखिएगा इसके लावा आप हम आप अब के हमारे को क्या करेंगे आप तीन मिट्व पीछ जाएंगे लिए सटेरे मतलब यह क्या है हमारा हमारा मलेघ ओए अब इसकेल क्या होगी तो देख सकते हैं ए माइनिर इसकेल भी यह होती है इस से क्या मतलब ओधले तेमारे पास आ रही है है वाइट की जा रही है और यदि हम एक प्ले करेंगे तो ए में भी पूरी बिल्खुल बिल्कुल जैसे की देख सकते हैं कुछ सेम की आपके पास आ रहे हैं मतलग क्या हैं रिलेटिंग हमारे पास सकेल है जैसे की है मेजर इसकेल थी यहां एमाइनर तो इसलिए कभी भी sound भुरा नहीं लगता जब भी आप C से A पर चेंज करते हैं C मेजर से C माइनर पर ठीक है इसलिए sound भुरा नहीं लगता जैसे कि मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ यह जब भी आप C मेजर की scale को play करेंगे जैसे कि आप कोई भी song play करते हैं चो C major पर बना होता है तो A minor पर play करेंगे तो same ही note से तो आपको कभी भी changes नहीं लगेगा कोई भी song को play करेंगे तो अब यदि आपको relative निकालना है minor C major के लिए तो आप क्या करेंगे तो जैसे कि मैं एक example के लिए आपको E minor लिए तो finder scale का formula क् full tone, semi tone, full tone, full tone, full tone, full tone, full tone, full tone तो बतलब full tone, semi tone, full tone, full tone, full tone, full tone, full tone, ठीक है आपको पता ही है मैंने कैसे कर रहा है तो कैसे होगी play skill इसकी यह है skill play होगी इसे तो अब इससे हमें major पर जाना है major relative skill क्या होगी तो जैसे कि मैं आप तो दिखाता हूँ यहां से हम क्या करेंगे जैस तो आप क्या करेंगे तीन सेमिटोन आगे जाएंगे तक एक दो तीन तो जो तीसरा है यह क्या है मारा जी है तो आप जी स्केल को प्ले करतें जी कैसे करेंगे आप जी की फूल स्केल का फोर्मूला क्या होता है दो फुल्टोन सेमिटोन तीन फुल्टोन सेमिटोन फुल्टो Fulton Semitone तो इसमें similar क्या है आप देखेंगे यदि मैं E minor play कर वा हूं तो इसमें जो black की वक्त नहीं आ रही है एक आ रही है आप देखें यहां एक है उसके पूरी इस अपकी यहां है देख सकते हैं यहां पर ठीके अब ऐसे यह में G को फुल प्ले करता हूँ G major को तो क्या होगा यह हमारा G है तो X full tone, full tone, semitone, full tone, full tone यहाँ पे भी एक आ रही है मतलब आप जब E minor को play करेंगे और E minus के दिए G major को भी play करते हैं तो उसमें भी आपको problem नहीं आए क्योंकि आपको quotes आप देख सकते हैं आप scale देख सकते हैं, आपको बिल्कुल भी difference समझ में नहीं आएगा, क्योंकि यह बिल्कुल relative quote से जैसे इसमें notes आ रहे हैं, वैसे similar इसमें भी notes आ रहे हैं, तो आपको बिल्कुल problem नहीं होने वाली, ज़िए आप minor से major पर इस type से बदलते हैं, तो इसलिए में आपको बता दे जब भी आप की दुवारा song को प्ले करते हैं, तो आप इस type की ज़िए आपको ध्यान में रहेगी, तो आप आसानी से बदल पाएंगे, और आप चूज कर पाएंगे अच्छे songs का, और जब भी आप अलग चेंज करेंगे, तो जो आपके audience है, जो आपके crowd है, उसको पता भी आपने scale जान ली है, अब हम पात करने वाले है circle of fifth की, जो कि मैंने आपको चार्ट पर दी, तो आप यहाँ देख सकते हैं, हमने क्या क्या पता कर लिया है, हमने कीस पता कर लिया है, हमने scale पता कर लिया है, हमने octave पता कर लिया है, हमने major to minor to minor to major पर, हमने यहाँ भी पता कर ल सबढ़ ब सकते हैं यह को benefits ऐसे 능िखने को MÈल रह produces किस कीज में उसक्ते हैं तो इसके लब तक्रिश्य क्षिए निकाल सकते हैं और आप पता कर सकते हैं एक किंद i xart बोलना हुआ बोल सकते हैं इंडिया में ज्यादा फशाप बोलते हैं इसलें जादा यूज करते हैं तो यहां आपके ऊपर है आपको क्या चूज करता है ठीक है आपको सी मेजर प्ले करना ठीक है तो यहां पर हमने आपको सी मेजर स्किल C skill का 5 वे नमबर की की पर जाना है तो इसे 1, 2, 3, 4, 5 आपको याद रखना है जो C skill पर कीज आती है उसी पर आपको रखना ठीक है तो 1, 2, 3, 4, 5 ठीक है तो यहां हमरे पास क्या है G है तो आप क्या करेंगे अगला जो लिखेंगे G लिख देंगे इसके बाद आप G scale पर कुन से 5 नमबर बाता है तो 1, 2, 3, 4, 5 यहाद D है तो आप क्या करेंगे D यहाँ पर लिख देंगे इसके बाद आता है G से हम फिर 5 जाएंगे तो 1, 2, यहाँ पर नहीं जाएंगे क्योंकि आपको पता है जो D major की scale क्या होती है एक full tone, दो full tone, फिर semi tone आता है तो 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ क्या है ए है तो आप इस type से पूरा circle of fifth बना लेंगे ठीके अब आपने हैं बना ली है तो आप यहाँ कर क्या रहा है तो जैसे के आपको मैंने बताया था C major का code होता है यहाँ तीन उली से play करेंगे तो यहाँ वो चारो मैं इस play करेंगे तो यहाँ code यहाँ है तो यहाँ कर क्या रहा है circle of fifth आपका जो पांचवे नंबर का code है यहाँ आपको circle of fifth बताता है code के लिए ठीके तो जैसे के आप यहाँ देख सकते हैं आपको पता है C आपके पास यहाँ है बताता है code के लिए तो यही मैं आपको सिर्फ नॉर्मल तरीके साब को बता रहा हूँ तो आप इस तरह से हर किसी जो fifth number का आपके पास गीज रहेगी उसको आप circle of fifth से पता कर सकते हैं जैसे की यही में पास G का पता करना है ठीके जी मेजर क्या होता है तो जैसे हमआरे पास यहाँ G है आपको पता करना है इसके code क्या है तो यहाँ इसके code है तो आप इहां देख सकते हैं यहां आपके पास fifth number का d code लिखा है तो इस टफ़ब इस तायप से आप code की द्वरा पता कर सकते हैं ठीके जब भी आप विक आपके जो virtual DJ हुआ आप उस पर जाते हो तो जब आप key पर click करते हैं जैसे कि आपको पता है कि आपने सबसे पहले क्या किया आपके जैसे कि C major था ठीक है अब आपने यहाँ keys देखी आपके पास C major के गाने नहीं है तो आप क्या करेंगे जैसे कि आप आप यहाँ देखेंगे कि आपके पास थोड़ा सा मिलता जुलता कौन सा मतलब कि एक key सिर्फ उपर हो जैसे कि मैं आपको बताता हूँ जब भी आप play करेंगे ना यहाँ पर C है ठीक है अब आपने सर्कल फिफ्ट बनाना सीख लिया है तो यसी कि आपके पास C है ठीक है C major scale है अब आपको पता है कि इसका दिलेटिव कोद कौन-कौन से है तो आप यहाँ देख सकते हैं G अब जी हम major scale play करते हैं तो क्या होती है मैं आपको दिखाता हूँ यह जी है ठीक है तो जी major scale यह है तो इसमें पूरी same to same आपके पास keys आ रही है बट एक key का difference है वहाँ है यह ठीक है तो आप इस तरह से इस चीज का पता कर सकते हैं अब यहाँ मरे पास एक प्रकास आप बोल सकते हैं कि full note half note फिर उसके बाद full note आएगा full note full note full note half note ठीक है तो क्या हुआ हमरे पास एक ही key का difference आया है मतलब सिफ इस key का difference आया है तो यह हमरे पास relative to quote हुए किसके इसके तो आपको इसना difference देखने को नहीं मिलता तो आपकी क्या होना चाहिए आपके procedure आपको पता होना चाहिए कि C major पर कोई भी आपके पास song नहीं है तो आप क्या करेंगे A major को देखेंगे क्योंकि C major और A minor आपके same to same key जाने वाली है यदि आपके पास दोनों में song नहीं है तो फिर आप क्या करेंगे आप related quotes देखेंगे आप यहां देखेंगे कि आप मेरे पास यसे C है ठीक है C major है तो इस type से आप related key का भी पता कर सकते हैं इसके आपको यहां बताता है इसमें कितने शार्प आए हैं और कितने इसमें आप इस को इस यदि आप के विश्ट के भी पता सकता है सटवलु दिखाता हो यहां की इसमें शार्प आप बोल सकते हैं नहीं आई क्यांकि आप यहँ देख सकते हैं यहां आप य्या रीव फिलेट की है तो यहां नीचे ही हमारे fleeing plate की आपके पास आ रही है आपके पास एक shelf की आपके पास आ रही है एसी आप G में Play करेंगे तो हया फो आप यहां दे जिए आप D play करते हैं D तो यहाँ पर आप दिख सकते हैं यहाँ D है ठीक है आप यहाँ पर यह D है तो आप किस पर किक्ति शार्प की आ रहे हैं तो जैसे कि यहाँ फुल नोट है A का हम आरे पास यहाँ आ रही है तो उसके बाद यहाँ पर यह यह फिर A कोर आ रही है मतलब कि आप यहाँ पर 0 थी यहाँ पर 1 है यहाँ पर 2 है इसके लब हमें A की बात करें तो A play करते हैं A major क्या है हमारा जैसे कि A यह है अब मैं आपको scale इसलिए नहीं बता रहा हूँ पूरी-पूरी आप विकुल जैसे आपको code पता ही है major square क्या है 2 full note, half note, 3 full note, half note इस type सब पता कर लीजिए तो हमेरे पास A क्या है या A है अब आप इसमें कितने हारा आप देखिए जैसे मैं A play करता हूँ तो यहाँ एक full tone फिर यहाँ पर गए आप यहाँ गए semi tone हुआ, fearful tone यहाँ पर 3 आ रही है तो यहाँ पर आपके बाद शार्प की और या फ्लेट की आप बोल सकते हैं कितने आ रही है 3 आ रही है, तो इस तरह से आप शार्प और फ्लेट की का भी circle of fifth से पता कर सकते हैं मुझे लगता है, सिर्फ यहाँ चार्ट से आप बहुत सरी चीज़ पता कर सकते हैं अब मैं आपको बताने वाला हूँ यदि आपको कुछ भी समझ में नहीं आए तो क्या समझने वाली चीज़े दीजेस के लिए इस पीस ली, ठीके आपको यहाँ पता हूँ कि यह गीज़े से चार्ट कुछ भी डिया आधा चीज़े पता कर सकते हैं तो आप यहाँ चीज़ पता किजिए और इसके बाद आप क्या पता कीजिए इसके लाब आपके पास कौन कौन से डिकीश आपको पता इसमें मेरे दो जाने के लिए अब एक विजख को याद कर लीज़िए और चुमिन आपको बता एक तो इस से approach क्हां ज़्ज लेते हैं practically तो मुझे लगता है तो मुझे लगता है आपको याद करने में भोष wonderful आपकी Superintendent सब्सक्राइब दोस्तों में आया होगा थेंक